चलिए Real Heroes में इस वक्त जो मेरे साथ जुड़ रहे हैं वो हैं Dr. Sanjeev Juneja जी। Dr. Sanjeev Juneja जी भारत की प्रसिद्ध आयुर्वेद कंपनी डिवीसा हर्बल केयर के फाउंडर हैं, लेकिन इस वक्त यानी कि Corona काल में लाखों लोगों की मदद करने के लिए आगे आए हैं और साथ ही साथ मदद की भी है, हर स्तर पर जाकर मदद की है और यही वजह है कि ये रियल हीरो की श्रेणी में आते हैं। Dr. Sanjeev Juneja जी, बहुत बहुत स्वागत है zee Hindustan के रियल हीरो सीजन टू में आपका।
Thank you Shweta ji.
आ, doctor साहब, सबसे पहले आपसे ये जानना चाहूंगी कि महामारी चल रही है और हम लोग सब देख रहे हैं, जिससे भी जिस लेवल में हेल्प हो पा रहा है वो लोगों की मदद कर रहे हैं, लेकिन इसकी प्रेरणा या इसके पीछे की कहानी अगर मैं आपसे जानना चाहूं कि क्या वजह थी, क्या वो प्रेरणा थी जिसने लोगों की मदद के लिए आपने आगे हाथ बढ़ाया?
<clears throat> श्वेता जी देखिए, सबसे पहली प्रेरणा तो आपको आपके परिवार से मिलती है। आ, मुझे भी मेरी माता जी, मेरी वाइफ और मेरी सिस्टर, इन्होंने खूब एनकरेज किया। और अगर हाल ही में बात करूं तो मेरे भाई जैसे दोस्त सोनू भाई, उन्होंने मुझे तो क्या पूरे देश को प्रेरित किया है। और मुझे लगता है कि अगर सोनू भाई जैसे निष्काम भाव से करने वाले सौ कर्मठ योद्धा हमें और मिल जाएं तो हर जंग जीती जा सकती है।
सोनू सूद ने इंस्पायर किया क्या आपने? क्योंकि जिक्र किया इसीलिए मैं पूछ रही
हाँ जी, अगर अब अभी Corona काल की बात करें, देखिए चैरिटी या सोसाइटी में अपना कंट्रीब्यूशन देने के लिए सबसे पहले तो आपको आपका परिवार, आपके दोस्त, ये लोग आपको इंस्पायर करते हैं।
जी।
पर अगर मान लीजिए अगर आप Corona काल की बात करें तो किस तरह से अगर नेशनल हीरो की बात करें तो मेरी नज़र में सबसे बड़े हीरो सोनू भाई हैं। उनको देख के पूरे देश ने प्रेरणा ली है और डेफिनेटली यस, मैंने भी सोनू भाई को देख के प्रेरणा ली है। मेरे दोस्त भी हैं और मेरे भाई भी हैं।
चलिए, प्रेरणा आपने कहाँ से ली ये तो आपने बता दी, लेकिन मदद की शुरुआत कैसे की जाए, कैसे मदद करें, एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए, इसके पीछे की कहानी होती है डॉक्टर जुनेजा, वो जानना चाहूँगी कि कब आपको लगा कि now this is the point जब मैं लोगों की मदद के लिए आगे आऊँ और शुरुआत करूँ। प्रेरणा तो आपको मिल गई सोनू सूद को देखकर।
अगर इस बार की बात करें तो इस बार जिस तरह से Corona ने देश की कमर तोड़ी और जिस तरह से आपको अपने दाएं बाएं नज़र आया कि लोग परेशान हैं, लोगों को रास्ता नहीं दिख रहा, लोगों को आ, पूरा देश में एक हाहाकार है, तो ये एक पॉइंट था जब हमें लगा कि अब हमें बिल्कुल अगर जो अब प्रायोरिटी ऑफ लिस्ट है, इस लिस्ट में अब ये काम ऊपर करना चाहिए।
जिन्होंने मदद की, जिन्होंने सोचा और उसके बाद धीरे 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 चीज़ें अपने आप होती गई और उन्होंने मदद की। और ऐसी कहानियां लोगों के बीच जानी बहुत ज़रूरी है क्योंकि तभी लोग इंस्पायर होते हैं और लोग भी मदद के लिए आगे आते हैं। इसलिए मैं बार बार पूछ रही हूँ कि Dr. Sanjeev Juneja, आपने किस तरीके से मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाया, किस तरीके से कुनबा बढ़ता गया, किस तरीके से अभी तक कितने लोगों की मदद कर पाए?
हमने 150 बेड्स डोनेट किए, हमने हंड्रेड्स ऑफ फैमिली को oximeters, digital thermometers, steam converters और एसेंशियल मेडिसिन की किट हमने घर घर पहुंचाई। हमारी पांच गाड़ियां इन पिछले दो तीन महीनों में लगातार सिर्फ एक ही काम कर रही थी कि जहां पर हमारी मदद पहुंच पाए वहां पर हम मदद पहुंचा पाएँ। हमने हंड्रेड्स ऑफ कोविड फैमिलीज़, जो लोग हमारे क्या है कि जब आपको कोविड हो जाए आप घर से बाहर निकलना भी नहीं चाहिए और आप निकल भी नहीं सकते।
बिल्कुल।
और कितनी चीज़ें जो घर में ज़रूरत होती हैं तो उन लोगों के घर में खाना पहुंचाया। मैं आपके शो के माध्यम से देखने वाले हर दर्शक से भी यह अनुरोध करना चाहता हूं कि हर एक की जिम्मेवारी है, किसी एक की, किसी सरकार की या किसी एनजीओ की जिम्मेवारी नहीं, ये हर एक की जिम्मेवारी है कि आप अपने आसपास, अपने व्यापार में, अपने ऑफिस में आप, आप सभी को जागृत कीजिए। आप खुद भी कोविड प्रोटोकॉल का पालना कीजिए और बाकियों को भी जागृत कीजिए।
तो आगे की आपकी क्या रणनीति है, किस तरीके से लोगों को मदद मुहैया कराएंगे और क्या ये आगे किस तरीके से कंटिन्यू रहने वाला है?
तो हमारा जो पहला टारगेट है वो ये है कि हम एक एम्बुलेंस को बढ़ाएं ताकि अगर भगवान ना करे कभी ऐसी दोबारा बीमारी आए तो सबसे ज़रूरी चीज़ है उसमें टाइम। अगर आप किसी मरीज़ को टाइम पर अस्पताल पहुंचा दें तो उसके बचने की संभावना बढ़ जाती है। तो पहले हम एम्बुलेंस को बढ़ाएंगे और दूसरा जो हमारी फाउंडेशन है आई के जे केयर फाउंडेशन, हम कुछ brands I K J care foundation से लॉन्च करेंगे जिससे हज़ारों लोगों को रोज़गार मिलेंगे और उसके अलावा उस ब्रांड से, उस बिज़नेस से जो बेनिफिट होगा वो सारा हंड्रेड परसेंट हम पब्लिक चैरिटी में उसको खर्च किया जाएगा।
ये लड़ाई अभी हमने लड़नी है आगे और जीतनी भी है। ऐसे में उन लोगों के लिए जो सतर्क नहीं हैं, उन लोगों के लिए जो प्रोटोकॉल फॉलो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों ने वैसे पेशेंट को भी देखा है जिन्होंने दम तोड़ा, जो जीना चाहते थे, बावजूद इसके उन्होंने दम तोड़ दिया, तो क्या संदेश देना चाहेंगे?
सबसे पहला संदेश तो ये देना चाहूँगा कि ये बड़ी छोटी, बड़ा छोटा सा रास्ता है इस जानलेवा बीमारी से बचने का। आपने करना क्या है, सिर्फ साफ अपना आपने हैंड सैनिटाइज करने हैं, आपने मास्क पहनना है, आपने ज़्यादा भीड़ वाले स्थानों पे नहीं जाना या बड़े आयोजन नहीं करने। पूरी उम्र पड़ी है, ज़िंदगी बहुत बड़ी है, तो अपने आप को सुरक्षित रखें, घर पर रहें और लोगों को प्रेरणा दें और लोगों को भी सुरक्षित रखें। मुझे लगता है कि अपनी हर छोटी से छोटी जिम्मेवारी, जिसमें जाता कुछ नहीं है, करना भी कुछ नहीं है, एक छोटी सी अलख है, वो अलख जगानी है।
बहुत सही कहा आपने, ये छोटी छोटी कोशिशें ही होती हैं डॉक्टर जुनेजा जो बड़ा बदलाव एक दिन लाती हैं और हमें शायद खुद यकीन नहीं हो पाता कि हमने कब ये बदलाव कर लिया और हमने कब इतनी छोटी सी तो कोशिश की थी और इतना बड़ा बदलाव। जाहिर सी बात है लोगों को इन चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया Dr. Sanjeev Juneja हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपना एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। Dr. Sanjeev Juneja जो बता रहे थे कि किस तरीके से उन्होंने इस Corona काल में लोगों की मदद की है, मदद के लिए आगे आए और किस तरीके से उन्हें प्रेरणा मिली। उनकी ये कहानी लोगों को प्रेरित करेगी, लोग और भी आगे आएंगे दूसरों की मदद करने के लिए। नमस्कार।